नमस्कार, फ्यूचर एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित और हफ्ते का आखिरी कारोबारी सत्र भारतीय बाजारों के लिए तेजी के नाम ही है और तेजी अभी भी जारी है इंडिसीज के अंदर, जो आज अंतर्राष्ट्रीय संकेतों की तर्ज पर आई और वो कैरी भी इंडेक्स करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। ना केवल फ्रंट लाइन इंडेक्स में बल्कि mid cap small cap index भी अच्छी तेजी के साथ कामकाज कर रहा है। सवा सौ अंकों के आसपास की बढ़त निफ्टी में देखने को मिल रही है और आधा परसेंट के उछाल के साथ डे हाई से बहुत दूर नहीं, लेकिन हाँ फिर भी डे हाई के आसपास ही कामकाज करता हुआ इंडेक्स आपको दिखाई पड़ेगा। तो निफ्टी के अंदर खरीदारी है, निफ्टी बैंक में खरीदारी है, सेंसेक्स में खरीदारी है, ब्रॉडर मार्केट्स रादर पूरा मतलब फ्रंट लाइन जो इंडेक्स है वो तो तेजी में है ही, plus mid cap small cap भी आज लगातार दूसरा दिन जबकि आउट परफॉर्म कर रहा है, तीन चौथाई फीसदी ऊपर है मिड कैप और करीब करीब सवा फीसदी एक फीसदी के आसपास की बढ़त है स्मॉल कैप इंडेक्स में। तो ब्रॉडर मार्केट्स में खरीदारी वो आपको एडवांस डिक्लाइन से दिखाई पड़ेगी, जहां पर एक अच्छे एडवांसेस मार्केट्स में डिक्लाइन के सामने मेंटेन्ड है। करीब बाईस सौ साढ़े बाईस सौ शेयर ऐसे हैं जो कि तेज़ी में है, सात सौ शेयरों में बिकवाली है और दो सौ बाईस शुरुआत में गिरावट थी, लेकिन हाँ मोर लेस ये जो नंबर है इसे मार्केट ने मेंटेन कर रखा है आज सुबह से लेकर अब तक। की कंट्रीब्यूटर भी आपकी स्क्रीन पर आएंगे, कहां से आज इंडेक्स में कंट्रीब्यूशन आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो नंबर से पहले थोड़ा बहुत बाइंग है आज टाइटन के अंदर, थोड़ी बहुत आईटी के अंदर आज बाइंग है और एचडीएफसी बैंक, आईसीआईसीआई बैंक भी सपोर्ट कर रहा है, जहां पर दोनों की तरफ से कंट्रीब्यूशन करीब करीब पैंतीस अंकों के आसपास का है। इंफोसिस, टाटा मोटर्स नंबर्स के बाद जहां पर छह अंकों का पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन है। बिकवाली आज बजाज Finance में, एनटीपीसी में, एसबीआई लाइफ, डॉक्टर ला, डॉक्टर रेड्डीज, जहां पर more less flat flat to negative side पर कंट्रीब्यूशन आता दिखाई पड़ रहा है, लेकिन मेजरली मार्केट्स में जो कंट्रीब्यूशन है वो आज हैवी वेट्स की तरफ से आ रहा है। आज हम बातचीत करेंगे शिवांगी शारदा मैम से, हमारे साथ मौजूद हैं मोतीलाल ओसवाल सिक्योरिटीज से, उनसे हम चर्चा करेंगे मार्केट्स को लेकर। शिवांगी मैम से उनकी इंडिविजुअल कॉल्स भी बातचीत करेंगे और साथ साथ एक सस्ता ऑप्शन भी उनसे हम आइडेंटिफाई करवाएंगे। लेकिन शिवांगी मैम से बातचीत करने से पहले कुछ ऑप्शंस के नंबर आपकी स्क्रीन पर आएंगे, जहां पर उन्नीस हज़ार एक सौ के कॉल्स के अंदर मेजर अनवाइंडिंग आपको दिखाई पड़ेगी, क्योंकि गैप अप शुरुआत थी उन्नीस एक सौ, उन्नीस दो सौ के आसपास कॉल अनवाइंडिंग है। उन्नीस तीन सौ, उन्नीस पाँच सौ पे कॉल राइटर्स हैं, उन्नीस हज़ार तीन सौ, उन्नीस हज़ार दो सौ, उन्नीस हज़ार के जोन्स में सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग आपको होते हुए दिखाई पड़ेगी। इसके अलावा आप निफ्टी बैंक लेकर आइए, क्योंकि वहां पर भी तिरतालीस हज़ार के जोन्स पर सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग अनवाइंडिंग है। तिरतालीस तीन सौ, तिरतालीस पाँच सौ के जोन्स पे कॉल राइटर्स हैं और नीचे तिरतालीस चार सौ, तिरतालीस तीन सौ और तिरतालीस हज़ार के जोन्स में सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग होते हुए दिखाई पड़ेगी। हीट मैप की सिचुएशन थोड़ी बुलिश साइड पर आप देखेंगे, जहां पर एक सौ दो लॉन्ग है, करीब चालीस शॉर्ट कवरिंग है, तैंतीस नए शॉर्ट्स बन रहे हैं और आठ शेयरों में अनवाइंडिंग आपको दिखाई पड़ेगी। कहां पर लॉन्ग, कहां पर शॉर्ट कवरिंग है, ये भी आप एक बार ये देख लीजिए, क्योंकि जहां पर मेजरली न्यूज़ फ्लोज के दम पे या फिर अर्निंग्स के दम पे। डॉक्टर लाल पैथ लैब कल नंबर्स आए, आज रिएक्शन कॉन कॉल के बाद साढ़े छः परसेंट ऊपर। अपोलो हॉस्पिटल एक बढ़िया अपग्रेड, छः हज़ार के टारगेट्स, साढ़े चार परसेंट ऊपर। डेल्टा कॉर्प ऑलरेडी तेजी में ही है। कंटेनर कॉर्प नंबर्स का इंपैक्ट, आरबीएल बैंक करीब तीन परसेंट ऊपर।
शॉर्ट कवरिंग है आइशर मोटर्स में, गुजरात गैस में, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस, आईजीएल और इन्फोएज में। कहाँ प्रेशर है, अनवाइंडिंग किधर देखने को मिल रही है और कहाँ पर दबाव है। तो नए शॉर्ट बिल्डअप है चोलामंडलम में कल की तेजी के बाद। चंबल फर्टिलाइजर नंबर से पहले, एनएमडीसी, संवर्धना मदरसन, मैरिको करीब करीब एक परसेंट के आसपास का fall, Dixon Tech, Ramco cement, Kotak Mahindra bank और टाटा स्टील करीब करीब आधा से लेके एक परसेंट के आसपास के फॉल्स यहाँ पर आते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इन नंबर्स के बीच में बातचीत कर लेते हैं शिवांगी मैम से, हमारे साथ मौजूद हैं मौजूद हैं चर्चा करने के लिए। शिवांगी मैम नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। ये बैकग्राउंड चेंज है, आप कलकत्ता में हो क्या आज?
जी बिल्कुल।
चलिए बढ़िया, एंजॉय करिए अपनी हॉलीडेज और वर्क फ्रॉम होम को। तो शिवांगी मैम कैसे रीड कर रहे हो आप मार्केट्स को?
जी सुमित जी, अगर हम इंडेक्स की बात करें, यहाँ पे एक काफी अच्छा बाइंग देखने को मिल रहा है दोनों ही इंडाइसेस में, और हम देख रहे हैं कि you know पूरे ही बुल्स जो है वो एक्शन में नजर आ रहे हैं। निफ्टी में ज्यादा आउट परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, बैंक निफ्टी हल्का you know range bound कामकाज कर रहा है, पर यहाँ पे कुल मिला के अच्छी बाइंग इंटरेस्ट है अक्रॉस सेक्टर्स भी। तो यहाँ पे कोई भी छोटे डिक्लाइंस में खरीदारी की राय रहेगी और हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं नेक्स्ट 19442 तक के लेवल्स, 19150 के इंट्राडे सपोर्ट को ध्यान रखें, पोजिशनली 19,000 का एक क्रूशियल सपोर्ट रहेगा। दूसरी ओर अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे भी हम अच्छी you know बाइंग देखने को मिल रही है यहाँ पे, और uh, कुछ जो पीएसयू बैंक्स है वो सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि यहाँ पे थोड़ा रेंज बाउंड मूव जरूर है, निफ्टी में कन्विक्शन ज्यादा है, पर यहाँ बैंक निफ्टी में अपसाइड अगर हम लेवल्स की बात करें तो 43,750 तक के लिए हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 43,000 के एक सपोर्ट को ध्यान रखें।
तो 43,000 का एक सपोर्ट लेके 43,750 निफ्टी बैंक के लिए और निफ्टी के लिए 19,400 450 के जोन्स के आसपास आपको शायद निफ्टी आता हुआ दिखाई पड़ेगा। 19,150 पहला सपोर्ट और 19,000 ये आपके लिए एक अल्टीमेट सपोर्ट है, जिसको आप एज ऑफ नाउ फॉलो कर सकते हो। तिरतालीस सात सौ पचास, तिरतालीस हज़ार ये दोनों लेवल्स निफ्टी के, निफ्टी बैंक के लिए आपको फॉलो करने होंगे। शिवांगी मैम, अब इंडिविजुअल Stocks कहाँ पर आप तेज़ी देख रहे हो, कहाँ मंदी?
जी बिल्कुल, इंडिविजुअल Stocks की अगर हम बात करें, यहाँ पे मेरा पहला पसंदीदा काउंटर जो है वो है फार्मा स्पेस में से लुपिन। पूरे ही स्पेस में कुछ हैवी वेट्स है जो काफी अच्छा इंटरेस्ट बनाते हुए देख रहे हैं। ये स्टॉक जो है काफी एक हॉल्ट लिया है इसने सपोर्ट जोन्स के आसपास इमीडिएट, और फिर यहाँ पे एक अच्छी बाइंग देखने को मिल रही है, दो दिनों से अच्छी वॉल्यूम्स भी है, तो यहाँ पे खरीदारी की राय रहेगी। ट्वेल्व फोर्टी तक के लेवल्स बनते हुए दिख रहे हैं, 1170 के एक स्टॉप लॉस के साथ। दूसरा पिक मेरा रहेगा भेल पे। ये स्टॉक जो है काफी एक अच्छा यहाँ पे सपोर्ट बेस्ड बाइंग देखने को मिल रही है और पूरे ही हम हफ्ते भर का अगर चार्ट देखें तो यहाँ पे एक अच्छा निगेशन देखने को मिला है, और ये एक ऐसा स्टॉक है जो पूरे you know stable रहा है काफी वॉलेटिलिटी के बावजूद। तो यहाँ पे मेरी राय रहेगी कि हम खरीदारी के मौके ढूंढें। 135 तक के टारगेट्स बनते हुए दिख रहे हैं, 126 के एक स्टॉप लॉस को हम बनाते हैं।
ओके, तो बी एच ई एल एक सौ छब्बीस का एक स्टॉप लेके आप लॉन्ग साइड पे जाएंगे, स्टॉक में नंबर्स भी आने वाले हैं और एक सौ तीस रुपये के आसपास अभी ये कामकाज कर रहा है। पहला नाम ये रहेगा और लुपिन दूसरा नाम है जिसको शिवांगी मैम चुन रही हैं। आप लॉन्ग साइड पे इस पोजीशन को भी देख सकते हो और यहाँ पर भी एक अच्छे अपमूव की उम्मीद आप लगा सकते हो। तो बी एच ई एल और लुपिन दो नाम जो कि शिवांगी मैम की तरफ से आते हुए दिखाई पड़े हैं। शिवांगी मैम, कुछ इंडिविजुअल Stocks की बात करी जाए जहाँ पर आज कुछ एक्शन है तो उसमें एक डॉक्टर लाल पैथ लैब, कल नंबर्स आए और नंबर्स के बाद F&O का टॉप गेनर बना, बढ़िया तेजी आज देखने को मिल रही है। क्या करना चाहिए? इनफैक्ट पूरी पैथ लैब स्पेस को इसने पिकअप कर दिया है, तो मेट्रोपोलिस के नंबर अवेटेड है, क्या करें इसमें?
जी, ये पूरे ही स्पेस में एक काफी अच्छा यू नो बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। वॉल्यूम्स बहुत ही शानदार रूप से इसमें नजर आए हैं, दो दिनों से प्राइस वॉल्यूम सर्ज देखने को मिल रहा है। मंथली बेसिस पे हमने देखा है कि सपोर्ट जो है वो ग्रेजुअल बेसिस पे शिफ्ट हो रहे हैं हायर जोन्स की तरफ, तो यहाँ पे बिल्कुल हम अच्छी यू नो तेजी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट जो लेवल्स बनते हुए दिख रहे हैं इसमें करीबन सत्ताईस सौ तक के लिए और ट्वेंटी फाइव फिफ्टी के एक सपोर्ट को हम ध्यान रखें।
तो पच्चीस सौ पचास का एक स्टॉप मेंटेन कर सकते हैं और लॉन्ग साइड पे स्टॉक को देखेंगे करीब छब्बीस सौ, साढ़े छब्बीस सौ के आसपास के टारगेट्स यहाँ पर और खुलते हुए दिखाई पड़ेंगे। लाइकवाइज अपोलो हॉस्पिटल, ये एक और नाम है क्योंकि इसमें डायग्नोस्टिक बिजनेस तो है ही, लेकिन अदरवाइज भी एक मेगा अपग्रेड आया और उस अपग्रेड का इम्पैक्ट भी है, छः हज़ार के टारगेट्स आ रहे हैं। आप कैसे रीड कर रहे हो अपोलो हॉस्पिटल को, क्योंकि जो रेंज का एक अपर एंड है तिरपन सौ बावन सौ उसी के आसपास आ गया है, आप क्या करें?
जी, अपोलो हॉस्पिटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने देखा है कि यू नो मंथली बेसिस पे स्टॉक जो है पिछले महीने पिछले सीरीज में काफी एक यू नो मोमेंटम लॉस्ट होते हुए दिखा था। आज जरूर एक शॉर्ट कवरिंग मूव जरूर देखने को मिल रहा है, पर यू नो मेरी ये राय रहेगी कि अगर फिफ्टी वन फिफ्टी के ऊपर अगर ये होल्ड करता है, वहां पे सस्टेन करता है, तब इसके हम भरोसा कर सकते हैं।
तो इक्यावन पचास के ऊपर निकलने के बाद ही आप यहाँ पर इस रैली में इस मोमेंटम को आप कैच करें, अदरवाइज अभी के लिए आप wait and watch is a better option. Whirlpool के नंबर आए हैं, वो नंबर्स आपकी स्क्रीन पर हैं। मुनाफा इकतालीस करोड़ से घटकर छब्बीस करोड़ रुपए इस तिमाही के अंदर आता हुआ दिखाई पड़ा और आय करीब करीब चौदह सौ नब्बे करोड़ से घट के चौदह सौ करोड़ रुपए इस तिमाही के अंदर ये आय आते हुए दिखाई पड़ी। वाई वाई बेसिस पे नंबर आए हैं। नंबर्स के बाद स्टॉक में रिएक्शन दो सवा दो परसेंट का एक इमीडिएट डिप स्टॉक के अंदर आता हुआ दिखाई पड़ा है। एक बारी इसका मिनट बाय मिनट चार्ट निकालेंगे तो वहाँ ज़्यादा सिचुएशन क्लियर होगी किस तरह से एक एक फॉल वर्लपूल के स्टॉक में इन नंबर्स के बाद आया कि मुनाफे में एक बड़ा डिप देखने को मिला। शिवांगी मैम, वर्लपूल कुछ रीड कर पा रहे हो क्या अभी चार्ट में?
उनकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे मोमेंटम क्लियरली नजर नहीं आ रहा है और इसने अपने इमीडिएट सपोर्ट को भी तोड़ा है। आ, हम देख रहे हैं कि क्लियरली यहाँ पे जो है सेलिंग इंटरेस्ट बरकरार है कोई भी एक छोटे बाउंस पे, तो यहाँ पे स्टॉक में थोड़ी और वीकनेस देखने को जरूर मिलेगी। आ, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं पंद्रह सौ बीस के आसपास के नीचे लेवल्स, तो यहाँ पे थोड़ा वेट एंड वॉच करने की सलाह रहेगी।
यहाँ पर भी आप नज़र रखें, वैसे भी अभी अभी नंबर आए हैं तो एक बार डस्ट सेटल होने दीजिए नंबर्स के कुछ बिटवीन द लाइंस, उसके बाद कोई कॉल लीजिएगा, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। शिवांगी मैम, कुछ और नामों में एक आइशर मोटर देखिए, शॉर्ट कवरिंग का कैंडिडेट, और एक हीरो मोटोकॉर्प, दोनों ही शॉर्ट कवरिंग के कैंडिडेट हैं, इनमें से कुछ पिक कर सकते हैं क्या?
जी, सारी ऑटो स्पेस में एक अच्छा मोमेंटम बनते हुए दिखा है और सिलेक्टिव काउंटर्स में एक जो है रोल ओवर्स भी काफी पॉजिटिव नजर से आए थे। आयशर मोटर और हीरो मोटर दोनों की अगर हम बात करें तो दोनों ही काउंटर्स में एक अच्छा बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। पर यहाँ पे मेरी राय रहेगी कि हम आयशर मोटर पे हम ज्यादा ध्यान रख सकते हैं। स्टॉक हालाँकि काफी वॉलेटाइल है, पर एक अच्छी इंटरेस्ट जरूर देखने को मिल रही है। जो नेक्स्ट लेवल्स यहाँ पे है बनते हुए आ रहे हैं वो है करीबन you know thirty five thirty के आसपास, तो इन लेवल्स के लिए हम इसमें ध्यान रख सकते हैं। बाकी पूरे ही जो कुछ कैश रिलेटेड ऑटो काउंटर्स है वो भी इस वक्त काफी पॉजिटिव नजर आ रहे हैं।
तो आइशर मोटर डे हाई के आसपास और हीरो मोटोकॉर्प यहाँ पर भी एक अच्छा पिकअप आता हुआ दिखाई पड़ा है, लोअर लेवल से एक अच्छे अपमूव रादर आ रहे हैं। लाइकवाइज एक बार L I C housing finance को और देखिए, यहाँ पर भी एक अच्छे शॉर्ट कवरिंग है, दस परसेंट के आसपास का ओवर रिडक्शन है और तीन परसेंट ऊपर स्टॉक अभी कामकाज करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। L I C housing finance कैसे रीड करोगे आप, क्योंकि अपने हायर लेवल्स पे इसने थोड़ा सा थका भी था ये, तो क्या आज की तेज़ी हो गई इसमें, डन है?
जी, एल आई सी हाउसिंग की बात करें तो पहले तो ये स्टॉक ने you know पूरे रैली को रिट्रेस किया, उसके बाद वापस हमने पाँच छह दिनों में एक अच्छी रनअप जरूर देखी है, पर कहीं ना कहीं ये हायर जोन्स पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे जो अपसाइड है वो कैप नजर आ रहा है मुझे। तो यहाँ पे 475 तक के you know एक लेवल्स है, पर अगेन अपसाइड जो है वो कॉल राइटर्स काफी स्ट्रांगली है। 450 के एक सपोर्ट को हम ध्यान रख सकते हैं।
ओके, तो 450 का सपोर्ट और ऊपर कॉल राइटर्स 470, 475 के जोन्स में ज़्यादा दिखाई पड़ेंगे। तो आप तेज़ी कैप्ड है, लेकिन नीचे 450 का एक स्टॉप लेके अपनी पोजीशंस को यहाँ पर होल्ड कर सकते हो। लाइकवाइज दो नंबर्स में एक, एक कंटेनर कॉर्प और टाटा मोटर्स, इन दोनों के नंबर्स भी आए और नंबर्स का रिएक्शन ही बहुत स्ट्रॉन्ग आया है, स्पेशली कंटेनर कॉर्प में जो करीब करीब तीन साढ़े तीन परसेंट ऊपर है। कैसे रीड करें इन दोनों को, अगर किसी के पास पोजीशन है तो क्या कर सकते हैं?
जी, दोनों ही स्टॉक में गैप अप के बाद हमने देखा है कि स्टॉक जो है हायर जोन्स पे सस्टेन कर रहा है। टाटा मोटर्स पे थोड़ी बहुत you know नरमी जरूर है ओपनिंग जोन्स के बाद से, पर कॉनकॉर्ड जो है वो अच्छे से होल्ड कर रहा है। पर मेरी ये राय रहेगी कि गैप अप ओपनिंग है तो यहाँ पे इसको थोड़ा कूल ऑफ होने दे, फिर हम इसमें नजर डालें। थोड़ा इन्फ्लेटेड हो सकता है अभी ये लेवल्स, तो वेट एंड वॉच करने की सलाह रहेगी दोनों स्टॉक्स पे।
ओके, तो दोनों स्टॉक्स वेट एंड वॉच मोड पे आप रखिएगा। हालाँकि ये जो गैप अप शुरुआत थी उसके बाद ही यहाँ पे कामकाज होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
अनवाइंडिंग प्रेशर आज आपको दिखाई पड़ेगा इधर ट्रेंट में या फिर लार्सन एंड टूब्रो में, लेकिन चोलामंडलम Finance जो कल तेजी में था और आज प्रेशर में है, तो शिवांगी मैम यहाँ पर दो परसेंट के आसपास का डाउन साइड है और अच्छे नए शॉर्ट्स बिल्डअप बन रहे हैं, डे लो के आसपास चोलामंडलम कामकाज कर रहा है, इसको कैसे रीड कर रहे हो आप? एलआईसी में तो एक तरफ ऊपर से बिकवाली आई और चोलामंडलम ने भी उसी जोन से ही बिकवाली दिखाई जिस समय से वहां बिकवाली आई, तो क्या प्रेशर एक्सटेंड करेगा क्या इसका?
जी, पूरे ही अगर हम Finance Stocks की बात करें, बैंकिंग हो या एनबीएफसीज हो या छोटे जो है, सब में ही एक मोमेंटम जो है वो मिसिंग है। स्पेशली अगर चोला Finance की हम बात करें तो आज काफी हद तक शॉर्ट यहाँ पे क्रिएट होते हुए दिख रहे हैं। तो मेरी ये राय रहेगी कि हम इन Stocks में, इन सेक्टर पे अभी you know तो, थोड़ा शिफ्ट फोकस कर सकते हैं। बेटर सेक्टर्स है जो फेस्टिविटी के you know आगे काफी अच्छी तरह से आउट परफॉर्म कर रहे हैं, तो उन पे मेरी राय रहेगी कि हम फोकस करें।
चलिए, तो आपको चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट के ऊपर यहाँ पर राय देते हुए शिवांगी मैम, एक ब्रेक का वक्त हो गया, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले एक कॉल जो आपको शिल्पा मैम ने बताई थी जेएसडब्ल्यू स्टील की, वो कॉल आपकी स्क्रीन पर है। सात सौ पचासी कॉल में खरीदारी करके चलने की राय उन्होंने दी थी पंद्रह, उन्नीस और बाईस रुपए के टारगेट्स के लिए। पंद्रह रुपए का टारगेट जो है वो अचीव होता हुआ दिखाई पड़ा, तो लक्ष्य अचीव इस कॉल में जो कल शिल्पा मैम ने आपको सस्ते ऑप्शन तौर पर दी थी। एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के उस पार शिवांगी मैम हमारे साथ आज मौजूद हैं कोलकाता से, उनसे हम बातचीत करेंगे एक सस्ते ऑप्शन को लेकर छोटे से ब्रेक के उस पार। आप देख रहे हैं फ्यूचर एक्सप्रेस और उन्नीस दो सौ पचास इंडिसीज का अभी का लेवल करीब करीब 117 118 अंकों की बढ़त के साथ कामकाज करते हुए निफ्टी बैंक 320 नहीं 314 अंकों की बढ़त के साथ निफ्टी बैंक कामकाज कर रहा है और 320 अंकों के आसपास का इजाफा आपको सेंसेक्स में दिखाई पड़ेगा और मिड कैप स्मॉल कैप दोनों में भी खरीदारी है करीब करीब एक फीसदी के आसपास की। शिवांगी मैम, अब सस्ता ऑप्शन क्या चुना आपने?
सस्ता ऑप्शन के लिए मैंने चुना है डीएलएफ के 590 के एक कॉल ऑप्शन के स्ट्राइक को। डेली चार्ट अगर हम देखें इसमें कंटिन्यूअसली हायर लोस बनते जा रहे हैं, यानी कि सपोर्ट जो है वो हायर जोन्स की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। वीकली में एक ब्रेकआउट देखने को मिला है, काफी शानदार रूप से जो है स्टॉक होल्ड कर रहा है। तो यहाँ पे मेरी राय रहेगी कि हम खरीदारी करें, इसमें एक अच्छा अपमूव बनते हुए दिख रहा है। साढ़े चौदह सौ तक के लेवल्स के लिए हम इसको एम करें खरीदारी के लिए, और 21 के एक टारगेट्स बनते हुए दिख रहे हैं इसमें, और 11 के एक स्टॉप लॉस के साथ।
21 का एक टारगेट और 11 का स्टॉप लॉस, साढ़े चौदह सौ, इनफैक्ट डीएलएफ की पाँच सौ नब्बे कॉल जो कि पंद्रह रुपये के जोन्स में भी कामकाज करते हुए आपको दिखाई पड़ रही है। करीब इक्कीस रुपये के आसपास ये टारगेट रहेंगे और ग्यारह का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर आप मेंटेन कर सकते हो। शिवांगी मैम, कुछ और Stocks में एक एचडीएफसी बैंक में आज अप मूव है, इसको कैसे रीड करें? मतलब डाउन साइड तो बहुत नहीं दिख रहा, चौदह सौ चालीस के आसपास से आमतौर पे घूमता है, सो कंफर्टेबल सिचुएशन है क्या लॉन्ग साइड जाने वाली?
जी, एचडीएफसी बैंक की अगर हम बात करें यहाँ पे ये प्योरली एक जिस तरह से मोमेंटम इसका बनते हुए दिखा है पिछले तीन चार महीनों से, ये एक इन्वेस्टमेंट स्टॉक बनते हुए रह गया है। ट्रेडिंग के लिहाज से हम देख रहे हैं कि इसमें मोमेंटम नहीं नजर आ रहा है, तो मेरी राय रहेगी कि अगर पोर्टफोलियो में है तो बिल्कुल यहाँ पे एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड है, पर ट्रेडिंग के लिहाज से मेरी राय रहेगी कि जो मोमेंटम वाले Stocks है उस पर हम फोकस करें। ये हैवी वेट काउंटर है तो ऑफकोर्स इसमें एक क्विक जो है रैली इसमें हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
इन्वेस्टमेंट ग्रेड स्टॉक है तो उस हिसाब से आप इसको देखिएगा। चले अब शो समेटने का समय आ गया। शिवांगी मैम, वो कलकत्ता में मैच भी है संडे को, वही देखने गए हो क्या?
जी बिल्कुल, <laughs> यहाँ पे ईडन गार्डन से हम शेयर करेंगे।
चलिए बढ़िया, एंजॉय करिए अपने वर्क फ्रॉम होम हॉलीडे को भी और साथ साथ कलकत्ता के इस मैच को भी जो कि होने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद रहने के लिए और बाजार पर बातचीत करने के लिए, सभी शेयरों पर राय रखने के लिए। और इंडिसीज पे उन्नीस चार सौ बयालीस के टारगेट्स के लिए लॉन्ग साइड पे जाने की राय, उन्नीस एक सौ पचास का एक स्टॉप लॉस। निफ्टी बैंक में तिरतालीस सात सौ पचास के टारगेट्स के लिए लॉन्ग पे जाने की राय, तिरतालीस हज़ार का एक स्टॉप लॉस वहाँ मेंटेन करेंगे। लॉन्ग साइड पे है लुपिन, बारह सौ चालीस के टारगेट्स के लिए ग्यारह सत्तर का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर आप मेंटेन करेंगे। और इसके अलावा शिवांगी मैम मान रहे हैं कि बी एच ई एल में एक सौ पैंतीस के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग जा सकते हैं। डी एल एफ सस्ता ऑप्शन, आप पाँच सौ नब्बे कॉल को देखेंगे जहां पर इक्कीस रुपए के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग जाएंगे, ग्यारह का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन कर सकते हैं।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।